शॉर्ट टर्म में डबल डिजिट कमाई करना चाहते हैं तो एक्सपोर्ट के सुझाए इन स्टॉक्स पर गौर जरूर करें निफ्टी ने 18,345 के स्थर पर सपोर्ट लेते हुए जोरदार वापसी की है और एक फॉलिंग चानल फॉर्मेशन से ब्रेक आउट देते हुए 18,514 के स्थित 20 DMA के उपर बंध होने में कामियाब रहा है इसके लिए 18,625 पर स्थित 9 DMA पर पहरे रेजिस्टेंस नजर आ रहा है अगर निफ्टी ये रेजिस्टेंस पार कर लेता है तो फिर इसमें 18,725, 18,810 और फिर 18,888 के तरफ शॉर्ट कवरिंग रैली आते दिख सकती है अब निफ्टी के लिए 18,514 पर स्थित 20 DMA पर पहला सपोर्ट दिख रहा है जबकि 18,345 पर फिर 18,133 पर अगले बड़े सपोर्ट हैं डेरिवेटिव आंकडों पर नजर डालें तो मार्केट निउट्रल नजर आ रहा है वहीं संस्थागत निवेशिकों की तरफ से आने वाला निवेश भी सुस्त दिख रहा है उधर बैंक निफ्टी अपनी लीडर्शिप बरकरार रखे हुए हैं इसके लिए 44,000 ततकाल मनोवज्यानिक बाधा दिख रही है अगर बैंक निफ्टी ये बंधन तोडने में काम्याब रहता है तो फिर इसके लिए 44,444 और फिर 44,800 अगले टागेट होंगे वही नीचे की तरफ निफ्टी के लिए 10 DME पर पहला सपोर्ट है उसके बाद 43,000 पर स्थि 20 DME अगला बड़ा सपोर्ट है चलिए आपको बताते हैं स्वास्तिका इंवेस्ट मार्ट के प्रवेश गौर की टॉक ट्रेडिंग पिक्स जिनमें 2-3 हफतों में हो सकती है डबल डिजिट कमाई रिट्स रिट्स में 355 रुपे के स्टॉप लॉस के साथ 444 रुपे के लक्ष के लिए खरीदारी करें 2-3 हफते में इस स्टॉक में 16 फीसदी का रिटरन मिल सकता है प्रवेश गौर का कहना है कि इस स्टॉक ने डेली चार्ट पर ट्रायांगल पैटन फॉर्मेशन से ब्रेक आउट दिया है इसने 355 से 360 रुपे के आसपास 21 बना लिया है इस समय स्टॉक का स्टॉक्चर काफी अच्छा दिख रहा है और ये सभी मूविंग आवरिज के ऊपर कारोबार कर रहा है ये स्टॉक में और तेजी आने के संकेथ है अपार इंडस्ट्रीज अपार इंडस्ट्रीज में 1550 रुपे के स्टॉप लॉस के साथ 2044 रुपे के लक्ष के लिए खरीदारी करें बतादें कि वनी कंट्रोल पर दिए गई विचार एक्सपर्ट के अपने नीजी विचार होते है वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उतरदाई नहीं है यूजरस को मनी कंट्रूल के सलाह है कि कोई भी इनिवेश्टी रंडर लेने से पहले Certified Expert की सलहाले